एक विशेष खबर भी आपको बता देते हैं कि अमेरिका के न्याय विभाग ने एक बयान जारी करके भारत पर अमेरिकी अमेरिका में स्थित सिख अलगाववादी नेता गुरु पतवंत सिंह पन्नू की हत्या करने की साजिश का आरोप लगाया है। ये बयान अमेरिकी attorney कार्यालय ने जारी किया है और इस बयान में कहा गया है कि न्यूयॉर्क शहर में एक अमेरिकी नागरिक की हत्या की नाकाम साजिश में शामिल भारतीय नागरिक निखिल गुप्ता के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका और चेक गणराज्य के बीच द्विपक्षीय प्रत्यर्पण की जो संधि है, जिसके तहत चेक अधिकारियों ने 30 जून 2023 को निखिल गुप्ता को गिरफ्तार किया था। जब इस पर भारत के विदेश मंत्रालय से प्रतिक्रिया मांगी गई तो विदेश मंत्रालय ने कहा कि ये जो प्रवक्ता है उन्होंने कहा कि जैसे हमने पहले जानकारी दी, अमेरिका के साथ द्विपक्षीय सुरक्षा सहयोग की बैठक के दौरान अमेरिकी पक्ष ने संगठित अपराध, आतंकवादी, बंदूक कारोबारियों आदि के बीच गठजोड़ को लेकर कुछ सूचनाएं दी थी। हम ऐसी सूचनाओं को गंभीरता से लेते हैं और एक उच्च स्तरीय जांच समिति इस मामले में प्रासंगिक पक्षों की जांच के लिए गठित कर दी गई है और कमेटी के नतीजों को लेकर जरूरी कार्रवाई होगी। हम ऐसे मामलों में और ज्यादा सूचना साझा नहीं कर सकते। जहां तक अमेरिकी कोर्ट के में एक शख्स के खिलाफ मुकदमे का सवाल पर उन्होंने कहा कि कथित तौर पर भारतीय अधिकारी से जोड़ा जा रहा है, ये गंभीर चिंता का विषय है। हमने कहा है और फिर दोहरा रहे हैं कि ये सरकार की नीति के खिलाफ है।
Um, during the course of discussions with the US on bilateral security cooperation, uh, the US side shared some inputs pertaining to nexus between organized criminals, gun runners, terrorists, uh, other extremists. We take, of course, such inputs uh, very seriously, and a high-level inquiry committee has been constituted to look into all the relevant aspects of the matter. And necessary follow-up action will be taken based on the findings of the inquiry committee. You would have seen this in our statements that we have issued. We cannot share any further information on such security matters.
चलिए, तो ये एक ज़रूरी ये सूचना थी और इसके ऊपर काफ़ी राजनीति भी अब हो रही है। इसी चलते हैं हमारे सहयोगी Umashankar Singh इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। उमा, ये जो पूरी घटना हुई है, पहले कनाडा से इस तरह के आरोप लगते हैं और अब अमेरिका में भी इस तरह की बात उठती है। कनाडा के प्रधानमंत्री जिनके साथ भारत के रिश्ते अब अच्छे नहीं चल रहे हैं, वो भी कहते हैं कि देखिए हम भी यही बात कह रहे थे। इसको किस तरीके से देखा जा रहा है और भारत की तरफ से इस पर क्या कार्रवाई होगी?
जी देखिए, भारत दोनों ही मामले को बिल्कुल अलग अलग तरीके से देख रहा है। जिस तरह से कनाडा की तरफ से भारत पर सीधी उंगली उठाई गई, वहां के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने संसद में खड़े होकर भारत की एजेंसियों पर उंगली उठाई, आ, उसके बाद जिस तरह से राजनयिक रिश्ता जो है वो ख़राब हुआ है वो सब हम जानते हैं। लेकिन अमेरिका ने जो खुफिया सूचना साझा की है, भारत ने उसको माना है और बार बार विदेश मंत्रालय की तरफ से जो बयान दिया गया है उसमें यही कहा गया है कि संगठित अपराधियों और जो हथियारों के अवैध सौदागर और जो आतंकवादी हैं उनके बीच की जो मिलीभगत है वो चिंता की बात है। और इस मामले में एक उच्च स्तरीय जांच समिति जो है वो बिठाई गई है, जो जांच नतीजे निकलकर सामने आएंगे उसके ऊपर आगे कार्रवाई जो है वो की जाएगी। ये बार-बार भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा जा रहा है। जहां तक एक बार फिर से अगर कनाडा के कॉन्टेक्स्ट की बात है तो विदेश मंत्रालय की तरफ से ये भी साफ कहा गया है कि कनाडा में जो भारत विरोधी भावनाएं हैं उनको बार-बार हवा दी गई है और भारत के कई बार कहने के बावजूद जो है उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई है और इससे जो भारतीय राजनयिक हैं वहाँ पर कनाडा में उनकी जान को खतरा भी पैदा हुआ है। तो ये दोनों मामले, चाहे अमेरिका से जो जान, जानकारी आई हो या फिर कनाडा से जो आरोप लगाया गया, उस दोनों को बिल्कुल अलग करके भारत देखने की कोशिश कर रहा है। और जो निखिल गुप्ता, जिसके ऊपर ये आरोप है कि उसने हिटमैन को हायर किया और एक लाख डॉलर पे हायर किया और पंद्रह हज़ार पेशगी जो है वो दी गई, उसके किसी भारतीय अधिकारी के साथ संबंध होने की जो बात कही गई है, हालांकि भारतीय अधिकारी का नाम आरोप में नहीं है। इस मामले पर भी जब सवाल पूछा गया तो भारत का ये कहना है, भारत विदेश मंत्रालय का ये कहना है कि इस मामले में जो जांच होगी, उच्च स्तरीय जांच होगी, उसमें जो कुछ भी निकलकर सामने आएगा उस पर कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ये इस तरह की जो बात है, अंतर्राष्ट्रीय साजिश की जो बात है, वो एक चिंता का विषय है, न सिर्फ अमेरिका के लिए बल्कि भारत के लिए भी। तो एक, एक बिल्कुल साफ बात तो ये है कि कनाडा का जो अप्रोच रहा है वो बिल्कुल आपत्तिजनक रहा है और भारत ने उस पर सवालात उठाए हैं। लेकिन अमेरिका जिसके साथ की एक रणनीतिक साझेदारी है, जून में प्रधानमंत्री मोदी अमेरिका गए थे, जी ट्वेंटी में बैठक में हिस्सा लेने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति भारत आए थे। अगले साल जनवरी में उनके छब्बीस जनवरी के मुख्य अतिथि के तौर पर आने की संभावना है। तो ऐसे में दोनों ही देश जो है अपने रिश्ते को साथ लेकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
ये ज़रूर है कि जो चिंता अमेरिका की तरफ से जताई गई है, भारत उसको पूरा तवज्जो दे रहा है।